नमस्कार फिर एक बार पैसा बोलता है मैं आपका स्वागत करता हूँ मैं आनन्स टीनिवासन आज ये बोलना चाहता हूँ कि आज की युवा जो है क्या-क्या गलती करती है जब निवेश के बारे में सोचती है और निवेश करती भी है पहला निवेश के बारे में कुछ नहीं जानते हैं निवेश के बारे में पहले आपको पढ़ना चाहिए अनेक रिसोर्स हैं आज आपके पास इंटरनेट हैं हमारे जमाने में इंटरनेट का नामी नहीं था अभी 10 साल के उपर सब जगह इंटरनेट हैं इंटरनेट में सब र करक कर एक decision में आ सकते हो पहला यह समझना है निवेश क्या-क्या types हैं आप निवेश किदर किदर कर सकते हैं निवेश करने में सिर्फ तीन या चार roots हैं आपके पस क्या-क्या हैं आप किसी को कर्स दे सकते हो अगर आप बैंक में पैसा जमा कर रहे हो तो आप बैंक को कर्स दे अगर आप पैसा सेविंग्स बैंक में रखते हो तो आपको सेविंग्स बैंक इंटरस्ट रेट में पैसा देगी। पैसा वापस आएगा कि नहीं पहला आपको सोचना पड़ेगा दूसरा जहां आप पैसा डाल रहे हैं उसका regulator कौन है वो भी सोचना पड़ेगा अगर कोई regulator ही नहीं है उधर पैसा डालके आपको कोई फाइदा नहीं मिलेगा तो अगर आप लिस्टेट कंपनी में डाल रहे हैं तो से भी regulator है अगर आप finance company से deal कर रहे हो तो reserve bank regulator है अगर आप सिर्फ एक manufacturing company को सीधा fixate deposit दे रहे हो उसमें कोई regulator नहीं है सिर्फ ministry of company affairs यह regulator है तो आपका पैसा बड़ा risk में जाएगा company deposit करने के पहले पर्क लो की वो अच्छा company है टाटा company को पैसा दे सकते हो आप किसी fly by night operator को दे दिया तो पैसा वापस नहीं आएगा यह पहले सोचना चाहिए दूसरा आप किसी को guarantee दे सकते हो guarantee देने से आपको fees मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा जैसे आप अपने friend ने curse ले लिया तो आपने उसको guarantee sign दे दी तो आपको उनसे fees लेना चाहिए लेकिन अगर आपके friend ने payment में default कर लिया तो bank या NBFC आपके घर में आके आपसे पैसा वसुली करेगा तो guarantee sign देने के पहले दस बार सोचिए यह हुआ दूसरा type का तीसरा type के है आप पैसा सोने चांदी में डाल सकते हो platinum में डाल सकते हो अगर आप precious metals में पैसा डाल रहे हो तो आपको पैसा इससे इसलिए मिल रहा है कि government बहुत पैसा चाप रही है और पैसा जब बहुत चापती है तो मुद्दास पिती का situation आ जाती है inflation का situation आती है और पैसा का महमुल्य कम हो जाता है और सोना चांदी platinum का उपर जाता है इसलिए हम protection के लिए सुनियत सोना चांदी platinum में invest कर सकते हैं चापता most important आप share बजार में investment कर सकते हो शैर में invest करने के पहले बहुत बार सोचना पड़ेगा research करना पड़ेगा उसके बादी share में investment कर सकते हो share में ये प्तातपर रहा है कि जब company मुनाफ़ा बनेगी तो आपको profit में एक portion distribute होगा जब company profit बनेगी तोड़ा earnings वो retain कर लेगी और जो पैसा बाकी है उसको dividend के तरफ distribution करेगी ITC जैसा एक बड़ा company जो profit बनाती है 80-85% का profit वो dividend में बाठती है इसलिए ITC का dividends बहुत high है इन सब को देखे और एक route है real estate investment real estate में अगर आप investment करेगे तो आज की समय 2010 के बाद returns नहीं मिलेगा क्योंकि दाम बहुत उपर बढ़ गई है और rental rates बहुत नीचे आ गए है इसलिए आज की economic के time में और दसास्तरा में पैसा डाव real estate में डालना बहुत riskी चीज़ है वापस पैसा नहीं आएगा अब ये मैं ब relations नहीं है तो आप ये सोचते हो पैसा आज डालूंगा और मुझे तीन महीने में दो महीने में रिटर्न होना चाहिए ये नहीं हो सकता है वो gambling के उपर है तो तुमको क्या कर वो gambling जैसा है एक दिन आपको result आएगा दूसरा दिन result नहीं आएगा अगर आप company में invest कर रहे हो shares म आपको ये समझना चाहिए कि आप long term के लिए invest कर रहे हो अच्छे दाम में पैसा लेना चाहिए अंग्रेजी में बोलते हैं price is what you pay value is what you get मानें जो दाम दे रहे हैं वो आप payment कर रहे हो मुल्य जो मिलता है वही आपको पास आएगा तो company को कम दाम में करीदने से ही आपको मुल्य हो जाएगा पिछले साल ITC 130 रुपिया में मिलाता वो बहमुल्य प्राइस था अगर उस प्राइस में लिया गया तो आपको बहुत profit हो जाता आज ITC का share 240 रुपिया में चल रहा है आपको 30% मिल रहा है और 8 रुपिया dividend में already मि चुका है तो अगर को आपको 110 रुपिया का मुनाफ़ा मिल गया अगर आप उसको आज बेच जद अरजनसी में बिना सबर उसको बेच देते हैं तो फिर आपको 31 रुपिया में नहीं मिलेगा अगर आप उसे 10 साल के रखेंगे तो हर साल 8 से लेके 10 रुपिया का dividend भी आपको सबर से काम लेना चाहिए तीसरा point most important point आपको market timing नहीं करना चाहिए लोग बोलते हैं technical analysis चार्ट दिखाते हैं और बोलते हैं हम ऐसा कर सकते हैं कि आज पैसा डालेंगे टीन मिन में 20% return आएगा सच कमपनियां हैं जो scheme चलाते हैं कि हर महीने आपको 2% return देंगे यह सब नहीं हो सकता है market में कुसको भी कोई को भी पता नहीं है कब और कितना return नहीं है अगर मेरे सपास एक लाग डालके हर महीने 2000 रुपिया मिलेगा तो मुझे 24 असार एक साल में मिल जाएगा आईसा return होता तो हमें कोई भी पैसा डालके एक billionaire बन जाएगा यह सब नहीं हो सकता है आपको तोड़े तोड़े पैसा डालना पड़ेगा करेक्ट टाइम में बहुमुल्य शेर करिकरिन ना पड़ेगा बहुमुल्य मीन्स प्राइस दाम बहुत कम होना चाहिए वैल्यू बहुत अच्छा होना चाहिए तब ही आप जोके profit मिलेगा आते समय में इसके बारे में मैं बहुत सा वीडियो डालूँगा दन्यवाद नमस नमस्कार मेरा नाम आनंस्टे निवासन है और मैं एक personal finance consultant हूँ मैं दो YouTube चैनल चलाता हूँ personal finance के बारे में एक money page तमल में है मेरे बहुत से दोस्त बोले कि मैं हिंडी में एक चैनल शुरू करूँ तो मैंने एक पैसा बोलता है नाम का एक हिंडी चैनल शुरू किया है मैं personal निवेश के बारे में भी बात करूँगा आप उसको subscribe करें अपने दोस्तों को share करें अगर आप हिंडी नही हैं तो पैसा करें जो आपके दोस्त हिंडी जानते हैं उनको subscribe करने के लिए आग रख करें दन्यबाद नमस्कार